मैंने पहले भी सोफा कवर पर दो वीडियो बनाए हैं जो आपको बहुत पसंद आए उसके लिए थैंक यू हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू क्राफिटेरिया मैं हूँ सुनाली आपकी होस्ट और दोस्त लेकर आए हूँ फिर से एक बज़र फ्रेंडली और बहुत ही यूनीक आइडिया आपके होम डेकोर के लिए दिवाली फेस्टिवल आने वाला है और इसमें भरपूर सफाई और रेनुएशन हमारे घर का चलता रहता है इसी बीच में लेकर आई हूँ एक ऐसा यूनीक आइडिया जो आपके लिविंग एरिया को आपके ड्रॉइंग रूम को आपके घर की शान बना देगा बेसिक सोफा आपके घर की लाइम लाइट कैसे बन सकता है आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि expensive दिखने वाले सोफा कवर्स जो मार्केट में बहुत costly आते हैं उन्हें हम बहुत smart आइडिया के साथ अपने सोफा को हम दे सकते हैं एक बहुत ही expensive लोग और दे सकते हैं एक exclusive look एक unique style में जो कभी आपने सोचा नहीं होगा कि हम इस तरह से भी इसके लिए कुछ create कर सकते हैं तो इस sofa makeover के लिए हमें क्या क्या चीजों की ज़रुरत होगी चलिए देखते हैं तो सबसे पहले यहां पर मैंने लिए हैं कुछ rugs यह normal bathroom rugs हैं जो हमें market में बहुत easily available हो जा जो इनकी actual cost है उससे मुझे यह 60% off में मिल गया है इस तरह की sale हर festive season में लगती है जिससे हम अपने favorite products पे बहुत अच्छा discount ले सकते हैं और अपने home furnishing के लिए बहुत सारा items खरीच सकते हैं तो इस तरह की sales का मैं wait करती हूँ जिससे मैं मेरे favorite items जो भी होते हैं उन्हें में अ इसलिए मैंने सर्च किया और मुझे पता लगा कि यह काफी expensive है और इनकी costing बहुत हाई है तो मैंने सोचा क्यों ना इसका एक alternate निकाला जाए और क्यों ना इन रक्स को यूज करके मैं इस तरह के throw create करूं क्योंकि हमारा एक sofa लंबा है तो उसके लिए मुझे यहां दो रक्स को जोड़ना होगा रक्स को जोड़ने के लिए यहां पर मैंने लंबे वाले नेडल का यूज किया है जो mostly गदा बनाने वाले लोग यूज करते हैं और यह मार्केट में आपको easily available हो जाएगी और second मैंने यहां पर जो thread का यूज किया है वो भी अच्छा सूत का धागा है त कवर की तरह यूज करूंगी नेक्स यहां पर मैं बनाने वाली हूं कुछ टसल जिसके लिए मैंने वाइट उनका यूज किया है पतले वाली उनका मैंने यूज किया है आप चाहें तो किसी भी तरह की उनका यूज कर सकते हैं और यहां पर 100 राउंड करने के बाद यहां प आप बनाएंगे तो उनका लुक काफी शानदार आता है और आप चाहें तो इसे कॉम से कॉम कर सकते हैं बट मुझे कॉम किये वे अच्छे नहीं लगते तो मैं इने कॉम नहीं करूंगी अब बारी आती है इन तसल्स को इस रग पे अटैच करने की बारी तो सबसे पहले हम मिडल से स्टार्ट करेंगे जिससे हमें एक इक्वल डिस्टेंस का पता चल जाएगा और इस तरह से हम कुछ बीच की हेल्प के साथ इन तसल्स को एड़ करेंगे तो जिसकी वज़ा से एक बहुत ही सुन्दर सा एक लुक क्रियेट हो जाएगा अपने इस थ्रो के लुक को कंप्लीट करने के लिए यहां पर मैंने 20 बाइ 20 इंचिस के बड़े वाले कुशन्स को यूस किया है जो पहले वाले कुशन्स थे हमारे 16 बाइ 16 के छोटे साइस के कुशन्स थे तो इस तरह से यह जो लुक है पूरा का पूरा चेंज हो गया है मेरे इस सोफे का और यह जो कुशन कवर्स है यह भी इस थ्रो के लुक को काफी कॉम्प्लिमेंट कर रहे हैं तो अब बारी आती है कॉस्टिंग की तो हम इसकी कॉस्टिंग देखते हैं कि 1200 रुपीज के तो पड़े हमारे रक्स और 500 रु में यह हमने एक एक्सक्लूजिव लुक क्रियेट किया है कर दो अब बारी आती है